सो हेलो गाइस मेरा नाम है Arif Lakra. सो, जैसे कि आप लोगों को तो पता ही होगा कि क्रिसमस आने वाला है। सो, आज के इस वाले वीडियो पे हम लोग बात करने वाले हैं सेंटा क्लॉस के बारे में। सो, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का धमाकेदार video. So let's begin. So first of all हम लोग ये जान लेते हैं कि सेंटा क्लॉस का रियल नेम है क्या। तो सेंटा क्लॉस का रियल नेम जॉय है। सो जॉय एक कारपेंटर का काम करता था, लेकिन वो वुड के टॉयज़ बनाता था, मतलब लकड़ी के टॉयज़ बनाता था और बच्चों को गिफ्ट देता था। तो अगर कोई भी फेस्टिवल में अगर कोई भी बच्चे उसके घर में आते थे तो जॉय उस उन बच्चों को बिना गिफ्ट दिए वापस घर जाने नहीं देता था। सो जॉय एक बहुत ही अच्छा इंसान था, वो बहुत ही ज़्यादा पोलाइट था, वो बहुत अच्छा इंसान था। तो उसके दिमाग में एक दिन एक आइडिया आया। उसने सोचा कि क्रिसमस आने वाला है तो क्रिसमस के दिन वो वुड के बहुत अच्छे अच्छे टॉयज़ बना के बच्चों को गिफ्ट दे देगा। तो उसने ये आइडिया लगाया कि वो एक कॉस्ट्यूम तैयार करेगा और वो उस कॉस्ट्यूम को पहन के रात के पूरे तीन बजे हर घर के सामने एक गिफ्ट रख देगा। तो उसने ये आइडिया लिया तो उसका आइडिया कंफर्म हो गया। उसके बाद उसने ऐसा ही सेम टू सेम ऐसा ही ड्रेस बनाया। तो हाँ, ऐसा ही ड्रेस बनाया सेम टू सेम, और उसने साथ में एक कैप भी बनाया मेरे ये सेम टू सेम ऐसा ही। उसके बाद उसने एक बैग बनाया जो मेरे पास नहीं है, <laughs> जो मेरे पास नहीं है। उसने एक बैग बनाया, उस बैग में वो सारे टॉयज़ बनाए, मतलब सारे टॉयज़ उस बैग में उसने उसने रखा और उसने बहुत सारे टॉयज़ बना बनाए थे। एग्जाम्पल उसने डॉल बनाए थे। डॉल मतलब वो वूल का नहीं, वुड का बनाए थे, मतलब लकड़ी का डॉल उसने बनाया था, मतलब बनाया था जॉय ने। तो वुड का मतलब लकड़ी का डॉल यानी गुड़िया, उसके बाद लकड़ी का कार, बसेस और भी बहुत सारे एक्सेट्रा, बहुत कुछ और भी बहुत सारी चीज़ें बनाया था उसने। तो उसके प्लान के मुताबिक रात के पूरे तीन बजे वो सारे घर के आगे एक गिफ्ट छोड़ दिया। उसके बाद जैसे ही क्रिसमस का दिन आया, तब वो सो रहा था। कम से कम जब क्रिसमस का दिन हो आया, उस दिन वो जब सो रहा था, तब उसके सपने में एक चीज़ आया। तो चलो मैं आपको एक हिंट देता हूँ। वो चीज़ क्या आया उसके सपने में? मैं आपको हिंट देता हूँ। क्रिसमस में आई I mean दिसंबर में I mean twenty five twenty fifth December में किसका बर्थडे होता है? अगर आप लोगों ने बोला जीसस क्राइस्ट का बर्थडे होता है तो आप लोग बिल्कुल सही हो। तो क्रिसमस के दिन जब वो सो रहा था, तब उसके सपने में जीसस आया और जीसस ने उसे कहा, जॉय, तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो। तो मैं आज क्रिसमस के दिन मैं तुम्हें एक तोहफा देना चाहता हूँ। तो फिर से ऐसा जीसस ने कहा। उसके बाद फिर से एक बात जीसस ने कहा कि तुम अपने घर से बाहर जा के देखो, वहाँ पे तुम्हारे लिए मैंने एक गिफ्ट छोड़ा है मतलब एक तोहफा छोड़ा है। तो जैसे जीसस ने कहा था वैसा ही जॉय ने किया, लेकिन जॉय सपना देख रहा था, वो रियल में नहीं हो रहा था, वो सपने में हो रहा था, क्योंकि जॉय सपना दिख रहा था। तो जॉय जैसे जीसस ने बोला वैसा ही जॉय ने किया। और जब वो उठ के, बेड से उठ के जैसे वो दरवाज़ा खोल के गिफ्ट को देखा, उसके पैरों तले ज़मीन खिसक गए। मतलब गिफ्ट जो ऐसा चीज़ था जो उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था, उसके पैरों तले ज़मीन खिसक गए भाई। उसने कुछ ऐसा चीज़ देखा था जो उसने सपने में भी कभी नहीं देखा था, और वो चीज़ था, मैं आपको हिंट देता हूँ एक, आप गैस कर लो, कमेंट बॉक्स में लिख दो, मैं आपको एक हिंट देता हूँ। बोलो, सेंटा क्लॉस किस व्हीकल में सफ़र करता है? किस व्हीकल में सफ़र करता है? आ, मैं आपको हिंट देता हूँ, वो यही था हिंट। ओके, मैं और हिंट नहीं दे सकता। ओके, तो बताओ सेंटा क्लॉस किस व्हीकल में सफ़र करता है? और वो वो व्हीकल तो कार या बस तो जीसस गिफ्ट नहीं करेगा, वो तो कुछ अच्छा स्पेशल चीज़ होगा। वैसे उस चीज़ का नाम तो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं फिर भी कह देता हूँ, अगर आप लोगों ने ये कहा है कि वो उसके आ, मैं उसका नाम नहीं जानता, तो वो कुछ ऐसा गिफ्ट था जिसके वो एक टाइप का व्हीकल था, जैसे आ, जैसे जब जब बहुत पुराने ज़माने में अभी भी चलते होंगे, लेकिन आप लोग ने कभी-कभी देखे होंगे कि जो दिल्ली सब में होते हैं वहाँ पे हॉर्स के पीछे बैठ के सफ़र करते हैं ना, उसे I don't know क्या कहते हैं, आप गूगल पे सर्च मार लेना भाई, आप लोगों तो हाँ आप गूगल में सर्च कर लीजिएगा उसे क्या कहते हैं, लेकिन हालाँकि मुझे तो नहीं पता है। तो वैसा टाइप का आप लोगों ने देखा होगा, दिल्ली में भी देखा होगा, या फिर अगर आप लोग दिल्ली या फिर कोलकाता में गए हो तो कोलकाता में भी हो सकता है आपने कहीं कहीं ना कहीं तो देखा होगा, लेकिन फ़ोटो में भी देखा होगा। तो जब पुराने ज़माने में जब रहा मतलब राजा हो उसमें बैठ के सफ़र करते थे, उसके आगे आ, कुछ चार घोड़े होते थे और पीछे कुछ आ, एक व्हीकल टाइप का होता था। आप लोग समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। लेकिन इसका थोड़ा सा ये सेम नहीं था। जो जॉय को कुछ ऐसा दिखा जिसके आगे वो एक व्हीकल था, व्हीकल के आगे पाँच, व्हीकल के आगे पाँच डियर थे, पाँच डियर थे। उसके बाद फिर से रियल में जॉय ने एक आवाज़ सुना और वो आवाज़ किसी और का नहीं बल्कि जीसस का था। और जीसस ने ये कहा कि देखो जॉय, ये मेरे तरफ से तुम्हारे लिए एक तोहफा है और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा चीज़ है। इसके वजह इससे तुम कहीं भी चल सकते हो, तुम आ, तुम लैंड में भी चल सकते हो, वाटर में भी चल सकते हो, और यहाँ ही नहीं बल्कि तुम हवा में भी उड़ सकते हो इस चीज़ से। आई I mean इस हम लोग इसके लिए अभी डियर व्हीकल कहें कहेंगे, ठीक है, क्योंकि उसके आगे पांच डियर थे। तो आ, मैं एक निक दे, निक नेम दे देता हूँ। तो अब हम लोग उसे बुलाएंगे deer vehicle, D double E R, deer vehicle. तो हम उसे बुलाएंगे डियर व्हीकल। सो तो जीसस ने कहा ये इसका नाम होता है डियर व्हीकल, ये इसका नाम है डियर व्हीकल और ये कहीं भी चल सकता है, लैंड में भी चल सकता है, वाटर में भी चल सकता है और हवा में भी, I mean air में भी। तो लैंड का मतलब होता है ज़मीन, ज़मीन में भी चल सकता है और वाटर का मतलब मतलब पानी में भी चल सकता है और हवा में भी चल सकता है। सो ये बहुत सारे मतलब एबिलिटीज़ थे इस डियर व्हीकल में। सो जीसस ने एक और बात कहा कि ये व्हीकल मैं तुम्हें इसलिए गिफ्ट कर रहा हूँ क्योंकि तुम्हें क्रिसमस के दिन यानी आज के दिन रात के पूरे के पूरे ना ओके हाँ तो आज के दिन तुम्हें पूरा जितना वर्ल्ड का सारे घर में जाके गिफ्ट देने हैं। और जीसस ने एक और चीज़ गिफ्ट दिया उसे, और वो गिफ्ट था उस एक जादुई बैग जिसमें वो कितना भी सामान रख सकता था। मतलब वो आ, उसमें कितना भी सामान रख सकता, वो अनलिमिटेड सामान रख सकता था उसमें। तो जीसस ने कहा कि तुम आज के दिन पूरे वर्ल्ड में इस व्हीकल में, डियर व्हीकल में घूम के, इस डियर व्हीकल में जा मतलब बैठ के तुम पूरे वर्ल्ड के जितने भी सारे घर से घर है तो उन सारे घर में।
गिफ्ट दे दो। तो जीसस ने जैसा कहा वैसा ही जॉय ने भी कहा। मतलब जॉय ने वैसा ही किया, <laughs> कहा तो नहीं ना, कहा तो जीसस ने कहा था, लेकिन जॉय ने जैसा जीसस ने कहा, जॉय ने वैसा ही किया। उस पूरे वर्ल्ड के ए, पूरे क्रिसमस के दिन पूरे वर्ल्ड के सारे घरों में गिफ्ट छोड़ के आया। सो, ऐसे ही लोग स, तो वो जॉय बहुत ज़्यादा फ़ेमस हो गया था बहुत जल्द। तो उससे लोगों ने एक नाम दिया और उसका नाम था सेंटा क्लॉज, जिसे हम लोग सेंटा क्लॉज के नाम से जानते हैं। और हाँ गाइस, ये जो अब मैंने ये जो वीडियो बनाया है ये रियल स्टोरी में बेस नहीं है, ये मेरा थ्योरी है, ये मैंने थ्योरी बनाया है, ये मेरा थ्योरी ओके सो कमेंट में मत लिख देना अरे यार तू तो फेक बनाता है, तो fake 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 fake, तो ये फेक नहीं है, ये मेरा थ्योरी है, फिर ये मेरा थ्योरी है, ये रियल असली स्टोरी नहीं, ये मेरा थ्योरी है। मतलब ये मेरा दिमाग में जो भी इमेजिनेशन आया वो सारा मैंने बोल दिया। सो यही था story of Santa Claus. So अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप लोग चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पे सेट कर दीजिएगा। सो, आज का इस वीडियो को यहीं पे ही समाप्त करते हैं। ओके सो ओके आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो पे, मिलते हैं अगली बहुत ज़्यादा फार वीडियो में, और दूसरा वीडियो भी बहुत ज़्यादा धमाकेदार होने वाला है, क्योंकि दूसरा वीडियो होने वाला है क्रिसमस में, और क्रिसमस के दिन एक ब्लॉग बनाऊंगा मैं, वो भी बहुत अच्छा ब्लॉग होगा। आ, वो और क्या चीज़ का व्लॉग होगा वो तो मैं अभी रिवील नहीं कर सकता, ये आप लोगों के लिए एक टाइप से एक सरप्राइज़ है। ओके, ये एक टाइप, मैं बोल क्यों रहा था, thank God भाई यार, मैंने अच्छा हुआ मैंने नहीं बोला, वरना मेरा मुंह से अभी निकलने वाला था। वाह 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 वाह, यस यस thank you. तो ये सरप्राइज जो है ये दूसरे वीडियो में रिवील होगा, और दूसरे वीडियो पे मैं बनाने वाला हूँ एक व्लॉग, वो भी क्रिसमस के ऊपर। सो, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और जय जीसू। सो बाय बाय। एंड हाँ, उससे पहले प्रेज the Lord सभी को। बाय।